तो नमस्कार जै श्रीराम जै बागेश्वरधाम तो दोस्तों मैं अभी उपस्तित हूँ आप लोग जानते ही हैं कि मैं अभी भोपाल स्टेशन उपस्तित हूँ अभी यहां उतर चुका हूँ और यहां से मैं आप लोग को लेके चलूँगा दोस्तों जहां पर कंटले कुलता है, तो आप लोग कुले के चलते हैं तो यहां थे आटो पकड़ेंगे या बस पकड़ेंगे इस सुट अगर आप रानी कमला पती इस्टेशन भी उतरते हैं भुपाल इस्टेशन या रानी कमला पती इस्टेशन दरते हैं तो वहां से दोनों जगह से आप लोग आटो पकड़के क्रोंच आ जाना है और वहां एक पीपुल्स मॉल है आप लोग को मैं बता चुका हूं पीपुल्स मॉल के पीछे में कारेश कर्म चल रहा है दोस्तों तो आप लोग बने देए वीडियो में आपको लेके चलते हैं पीपुल्स मॉल यह देख सकते हैं दोस्तों यह है भुपाल इस्टेशन और यहां से हम लोग बागेश्वर्थ हामसरकार की जहां पर कथा हो रही तो फाइनली दोस्तो हम लोग इसी अटो से अंब जा रहे हैं वहाँ पर और पीपुल्स मॉल आप लोग को स्सेशन देखिपमाल को पीछे हैं आप लोग एक आगे नहीं पीछे और हम लोग अटों को पढ़ गए दोस्तो देख सकते हैं और हम लोग यहां से निकलेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पीछे जहां पर हम आने वाले थे वहां पर आ चुके हैं मेरे पीछे पंडाल बन रहा है दोस्तों और आपको लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि किस तरह की तैयारी की जारी है वहां पर तो दोस्तों देखिए यहां पर बहुत रात में बारिश हुआ है बहुत ज्यादा और यहां पर अभी विवस्ता सारा चली रहा है और देखिए यहां पर सब नलका लगाया गया है पानी पीने के लिए छोटा-चोटा पूरा जो कि जितने भी भक्त आएंगे सभी लोग पानी पीने के लिए यहां पर विवस्ता किया गया है और सब यह भी विवस्ता हुई रहा है यहां पर देखी रहे हैं आपको चलते हैं अंदर की तरफ थोड़ा दिखाते हैं आपको क्या विवस्ता हो रहा है अभी देख सकते हैं दोस्तों यह गुर्देव महराज का मंच बन रहा है अभी तैयार ही हो रहा है और देख सकते हैं क तो दोस्तों आप लोग जान ही गए कि कैसे आना है भुपाल एस्टेशन से या रानी कमला पती एस्टेशन से और यहां पर हम पहुँच चुके हैं आप लोग भी इसी तरह से आईए अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो में कमेंट करें मै आपको सारा डीटियल्स बताऊंगा और आप लोग यहां पर पहुंच सकते हैं इजली तो रखते हैं दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जैस्रेडाम जैबागेस्वर्धाम